दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि मैं हमेशा अलग अलग सॉफ्टवेयर की इंफॉर्मेशन लेके आता हूँ, तो आज एक और सॉफ्टवेयर की इंफॉर्मेशन मैं आपके लिए लेके आया हूँ जिसका नाम है, नाम बताने से पहले काम बता देता हूँ। बेसिकली अगर आपको हाई क्वालिटी की स्क्रीन recording करनी है तो ये सॉफ्टवेयर का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। सॉफ्टवेयर की मदद से आप एच डी क्वालिटी की स्क्रीन recording कर सकते हैं। साथ में स्क्रीन recording करते वक्त आप अपना वेब कैमरा भी शो कर सकते हो और उसमें आप वर्चुअल बैकग्राउंड भी ऐड कर सकते हैं, आप अपना अवतार भी ऐड कर सकते हैं जैसे स्क्रीन के ऊपर आपको दिखाई दे रहा है। और साथ ही में इस सॉफ्टवेयर की मदद से आप वीडियो एडिट भी कर सकते हैं। तो ऐसा ढेर सारे फीचर्स के साथ जो सॉफ्टवेयर आता है उसका नाम है Wondershare DemoCreator. तो अगर आप जानने में इंटरेस्ट हो तो वीडियो एंड तक देखिए, मैं डिटेल में बताने वाला हूँ कि ये सॉफ्टवेयर आप कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए, मैं सतीश आप सबका स्वागत करता हूँ कंप्लीट Technology चैनल पे। Let's begin. तो दोस्तों, इंट्रो पार्ट में मैंने जो सॉफ्टवेयर के बारे में आपको बताया जिसका नाम है DemoCreator, उसे डाउनलोड और इंस्टॉल करने के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है। जैसे ही आप उस लिंक पे क्लिक करोगे आपके सामने ये वेब पेज ओपन होगा जिसमें आपको ये फ्री डाउनलोड ऑप्शन मिलेगा। यहाँ से आप इसे डाउनलोड और इंस्टॉल कीजिए। जैसे आप इंस्टॉल करोगे, रन करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा जहाँ पे आपको ऑल इन वन रिकॉर्डर ये ऑप्शन मिलेगा, गेम रिकॉर्डर ऑप्शन मिलेगा, Video Presentation, स्केड्यूल recording और वीडियो एडिटर, ऐसे चार ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल रहे हैं। तो सबसे पहले मैं ऑल इन वन रिकॉर्डर यहाँ पे क्लिक करता हूँ और रिकॉर्ड करके दिखाता हूँ भाई स्क्रीन recording कैसे कर सकते हैं आप यहाँ पे। तो जैसे मैंने क्लिक किया, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं आ चुका हूँ वेब कैमरे के साथ। मेरे कंप्यूटर में जो वेब कैमरा मैंने कनेक्ट किया है उससे यहाँ पे राइट व्यू दिखाई दे रहा है, वेब कैमरे का व्यू आ चुका है और यहाँ पे स्क्रीन recording के कुछ ऑप्शंस है। सबसे पहले यहाँ पे आप आ, कौन से साइज़ की स्क्रीन रिकॉर्ड करना चाहते हैं। जैसे मेरा जो स्क्रीन है उसका साइज़ यहाँ पे one nine two zero one zero eight zero है, तो इसमें मैं फुल एच डी लेना चाहता हूँ। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन है आपके पास फुल एच डी, तो मैं फुल एच डी यहाँ पे सिलेक्ट कर, राइट ओके। और उसके बाद यहाँ पे आपको सिस्टम का साउंड रिकॉर्ड करना है तो ये ग्रीन टिक रखिए। सिस्टम का साउंड यानी कि सपोज़ आप मीटिंग ले रहे हो तो जो सामने बोलने वाला पर्सन है उसका आवाज़ रिकॉर्ड हो रहा है, या आप लेक्चर अटेंड कर रहे हो उस टाइम पे आपको सिस्टम का साउंड रिकॉर्ड ये ऑप्शन ऑन रखना पड़ेगा और आप बोल रहे हो वो रिकॉर्ड हो इसलिए ये माइक ऑन रखना पड़ेगा। अगर मैं यहाँ पे माइक म्यूट करूँ तो यहाँ पे ये माइक म्यूट हो जाएगा, मैं जो बोल रहा हूँ वो समझ में नहीं आएगा। और या फिर मैं ये बंद करूँगा तो जो आ, मतलब खाली मेरा माइक का आवाज़ रिकॉर्ड होगा, सिस्टम का आवाज़ नहीं रिकॉर्ड होगा, राइट। तो ये आपको समझ में आएगा। और उसके साथ में यहाँ पे वेब कैमरा बंद चालू, और जब आप वेब कैमरा यहाँ पे लेते हो उसकी साइज़ आप एडजस्ट करके कहीं पे भी रख सकते हैं। मुझे यहाँ पे रखना है, यहाँ पे रखना है, राइट। तो इसके साथ ही रिकॉर्ड होगा। और इसमें कुछ ऑप्शंस भी मिलेंगे वेब कैमरा रिकॉर्ड करते समय। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जैसे मैं क्लिक करता हूँ ये वेब कैमरा इस तरह से प्रेजेंट रहेगा सर्कल में। मैं रेक्टेंगल में चाहता हूँ रेक्टेंगल, सर्कल में चाहता हूँ सर्कल में। और मैं चाहता हूँ कि भाई ये इसका बैकग्राउंड जो दिखाई दे रहा है ना, ये बैकग्राउंड मुझे रिमूव करना है तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा ये वाले ऑप्शंस पे, राइट। जैसे मैं क्लिक करूँगा ये देख सकते हैं बैकग्राउंड क्लीन एंड नीट हो गया। वाह, इंटरेस्टिंग है ना। यहाँ पे बैकग्राउंड पूरा गायब हो गया। इसका जो एआई Technology बेसिकली वो यहाँ पे काम कर रहा है और बैकग्राउंड को रिमूव कर रहा है। और मैं इसे फ्लिप करना चाहता हूँ, फ्लिप यहाँ से कर सकते हैं। थोड़ा सा मैं यहाँ पे मेरे वीडियो को एडिट करना चाहता हूँ तो यहाँ से मैं देखिए स्किन टोन वगैरह बदल सकता हूँ। अगर मैं करना चाहता हूँ तो यहाँ से भी कर सकता हूँ। थोड़ा सा ये देखिए इफेक्ट आपको नज़र आ रहा है। तो इस तरह से यहाँ पे आप ये चेंजेस कर सकते हैं। आपको चाहिए नहीं चाहिए, you can go for it, और एल्स आप इसे कैंसिल कर सकते हैं यहाँ से। तो चलो आपको ये पता चला कि भाई इस तरह से ये सारी सेटिंग करते हैं और फाइनली रिकॉर्ड बटन पे जैसे आप क्लिक करोगे ये recording स्टार्ट हो जाएगा। Three two one and go, recording start हो गया। स्टॉप करने के लिए भी शॉर्टकट की लिख के भी आया था। अभी फिलहाल यहाँ पे ऊपर देखिए, जैसे मैंने recording स्टार्ट किया तो ऊपर आपको दिखाई दे रहा है पेंसिल है, यहाँ पे अलग अलग ब्रश है और यहाँ पे ढेर सारे अलग अलग हाईलाइट के ऑप्शंस है। तो मैं कुछ चीज़ें हाईलाइट करके देखना चाहता हूँ, जैसे मैं एरो से ये वाले नोट्स को हाईलाइट करना चाहता हूँ इस तरह से, राइट। एरो से ये वाले पॉइंट को मैं हाईलाइट करना चाहता हूँ। तो आप इस तरह से हाईलाइट कर सकते हैं यहाँ पे स्क्रीन recording के टाइम पे। साथ ही में आप यहाँ पे one two three number add करना चाहते हैं कि भाई पहली स्टेप यहाँ पे क्लिक करो, दूसरी स्टेप से यहाँ पे क्लिक करो, तीसरी स्टेप से यहाँ पे क्लिक करो, ऐसे स्टेप्स भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे आप रेक्टेंगल या सर्कल शेप भी ले सकते हैं। मैंने रेक्टेंगल लिया और कलर चूज़ किया, सपोज यही कलर रखा। यहाँ पे इस तरह से रेक्टेंगल ड्रॉ मैं कर सकता हूँ, बड़ा करना है छोटा करना है वो आपकी मर्जी। और ये सारी चीज़ें नहीं चाहिए तो इरेजर पे क्लिक कीजिए एंड क्लिक ओ ये राइट, इस तरह से ये इरेज हो जाएगा। तो इस तरह से स्क्रीन recording के टाइम पे आप ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। आपका कैमरा जहाँ पे चाहिए वहाँ पे पहले ही प्लेस कर दो। फिलहाल मैंने यहाँ पे रखा था। मैं स्टॉप recording करता हूँ, पॉज भी ऑप्शन है, स्टॉप। जैसे मैं स्टॉप करूँगा जो मैंने रिकॉर्ड किया वो एडिटर में चला जाएगा। तो यहाँ पे आप वीडियो को डायरेक्टली एडिट भी कर सकते हैं। जो जो आपने रिकॉर्ड किया उसमें सपोज आपको लगता है कि कुछ अनवांटेड पार्ट है उसे आपको डिलीट करना है तो यहाँ से आप डिलीट कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे लोड हो रहा है project, let the project load. Okay, यहाँ पे एक मैसेज आया, इसे हम क्लोज करते हैं। और नीचे देखिए हमारा स्क्रीन recording में हमारे पास जो वेब कैमरा है उसका एक ट्रैक आ चुका है। यहाँ पे ऑडियो का ट्रैक अलग आ चुका है ऊपर और नीचे स्क्रीन recording का ट्रैक है। तो यहाँ से आप इसे एडिट कर सकते हैं। आपको स्प्लिट करना है तो यहाँ पे देखिए स्प्लिट का ऑप्शन है, मतलब कोई अनवांटेड पार्ट है वीडियो में तो आप यहाँ से स्प्लिट बटन पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे देखिए स्प्लिट कर सकते हैं सारी की सारी चीज़ें। यहाँ पे सारे लेयर्स एक साथ सेलेक्ट करके भी स्प्लिट कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने सारे लेयर एक साथ सेलेक्ट किए, स्प्लिट, और बीच का पार्ट डिलीट करना है तो इसे सेलेक्ट करके आप डिलीट कर सकते हैं। मैंने डिलीट किया, ये पार्ट डिलीट किया, ये पार्ट भी डिलीट किया और उसके बाद ये जो पार्ट है इसको रीअरेंज कर सकते हैं आप यहाँ पे इस तरह से। तो यहाँ पे स्प्लिटिंग होगा या फिर यहाँ पे आपको वीडियो एडिटिंग के बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं, जैसे इफेक्ट्स है, ट्रांजिशन है, एनोटेशन है, कैप्शन है, स्टिकर्स भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो बेसिकली वीडियो को आप अच्छे से एडिट कर सकते हैं और ज़रूरी नहीं कि आप स्क्रीन recording ही यहाँ पे ऐड करें, आपका कोई एग्जिस्टिंग वीडियो है तो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं लाइब्रेरी से इंपोर्ट मीडिया फाइल। और यहाँ पे जाकर आपके पास जो भी है, सपोज ये मेरा पेन ड्राइव का वीडियो है, मैं इसे इंपोर्ट करके ड्रैग एंड ड्रॉप करना चाहता हूँ। यहाँ पे मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ, राइट। इस तरह से आपको दिखाई दे रहा है ये वीडियो आ चुका है और इसको भी मैं स्प्लिट कर सकता हूँ। और ये मेरे हाथ में जो बॉक्स दिखाई दे रहा है ये बेसिकली मेरा पेन ड्राइव कोर्स है, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। अगर आप इंटरेस्टेड हो भाई कोर्स खरीदने के लिए तो ज़रूर चेकआउट कीजिएगा, राइट। फिलहाल मैं यहाँ पे बताऊँ कि यहाँ पे भी इस वीडियो के ऊपर आप ट्रिम, क्रॉप सब कुछ कर सकते हैं, इफेक्ट्स वगैरह ऐड कर सकते हैं। तो इस तरह से एडिट होने के बाद आप यहाँ पे एक्सपोर्ट बटन पे क्लिक कर सकते हैं। जैसे आप एक्सपोर्ट करोगे ये वीडियो एक्सपोर्ट हो जाएगा। अब इस वीडियो एडिटर में एक काफ़ी इंटरेस्टिंग फीचर है, वो है voice changer. जैसे मैंने यहाँ पे एक वीडियो इंपोर्ट कर लिया, जैसे ये मेरा वीडियो है, इंपोर्ट कर लिया मैंने इसे टाइमलाइन के ऊपर, राइट, यहाँ पे ट्रैक के ऊपर डाल दिया। अब मैं इसका वॉइस चेंज करना चाहता हूँ। अब मैं ओरिजिनल वॉइस पहले सुनाता हूँ आपको।
ग्राफिक डिजाइनिंग अगर आप सीखना चाहते
ओके, ग्राफिक डिज़ाइनिंग अगर आप सीखना चाहते हैं तो ये मेरा पहला इस तरह से आवाज़ है, राइट right.
हैं tool, shape tool, power
तो अब मैं क्या करना चाहता हूँ, मैं ऑडियो में जाता हूँ। यहाँ पे देखिए ऑडियो ऑप्शन आपको राइट साइड में दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आप क्लिक कीजिए, उसके बाद नीचे स्क्रॉल कीजिए और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल रहा है voice changer. यहाँ पे मैन, वुमन, चाइल्ड, रोबोट, जिसमें आप अपना आवाज़ चेंज करना चाहते हैं उसमें आप कर सकते हैं। मैं पहले रोबोट में करके दिखाता हूँ। यहाँ पे बस मैं इसे सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे मैं प्ले करता हूँ।
क्लिप का प्रॉपर यूज़ कैसे किया जाता है, मतलब हर एक टूल्स को जब आप प्रॉपरली यूज़ करना जानोगे।
क्या बात है, <laughs> राइट। ट्रांसफॉर्म ये आवाज़ देना चाहता हूँ।
तो उनकी मदद से आप यहाँ पे चीजें बना सकते हैं, आप बैनर्स बना सकते हैं।
चाइल्ड,
बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं।
वुमन,
तो उसके बाद यहाँ पे।
मैन,
टूल्स सभी मैंने कवर।
ओके। तो इस तरह से आप यहाँ पे वॉइस चेंज कर सकते हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग ऑप्शन है। एग्जिस्टिंग वीडियो में आप वॉइस चेंज करना चाहते हो तो ये फीचर आप यूज़ कर सकते हैं DemoCreator का। और ये voice changer एक बेस्ट फीचर है ही है। साथ में यहाँ पे आपको मिल रहा है एस एफ एक्स स्टोर। यहाँ पे अगर आप क्लिक करते हो तो आपके सामने यहाँ पे ढेर सारे अलग-अलग टेम्पलेट्स, रेडीमेड टेम्पलेट्स मिल जाते हैं स्टोर के अंदर, जो कि टाइमर के हो सकते हैं या फिर न्यू ईयर का कुछ है ना सेलिब्रेशन का यहाँ पे आपको मिल जाएगा। ढेर सारे यहाँ पे पॉपुलर गेम, एजुकेशन से रिलेटेड आपको अलग-अलग टेम्पलेट मिलेंगे। जैसे मैंने यहाँ पे कुछ डाउनलोड करके रखे तो इसमें मुझे टाइमर यूज़ करना है, तो यहाँ पे मैं ये वाला टाइमर ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ। यहाँ पे मैं प्ले करके दिखाता हूँ आपको,
सकते हैं। तो उसके बाद यहाँ पे टूल्स सभी मैंने कवर किए, जैसे इरेजर हो
राइट। इसके अलावा और टाइमर अगर आपको कोई ऐड करना है तो यहाँ से आप ड्रैग एंड ड्रॉप कीजिए,
गया, स्टार शेप हो गया, वेल्ड हो गया, ब्लेंड टूल हो गया, ये सारे के सारे टूल पैनल में जितने भी टूल आते हैं।
राइट। तो इस तरह से आप इन्हें यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करके ऐड कर सकते हैं। और एस एफ एक्स स्टोर में आपको ढेर सारे और भी ऑप्शंस मिलेंगे, जाकर आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं दोस्तों। चलो ठीक है, एडिटर मैंने बताया, स्क्रीन रिकॉर्डिंग मैंने बताया। एक और ख़ास ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है जो कि है गेम रिकॉर्डर। जी हाँ दोस्तों, यहाँ से आप गेम रिकॉर्ड कर सकते हैं। अगर आपने कोई गेम यहाँ पे शुरू की है और उस गेम का स्क्रीन आप रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो यहाँ पे सिलेक्ट गेम ऑप्शन आपको दिया है। इस पे क्लिक करके आप वो गेम की स्क्रीन सेलेक्ट कीजिए, ओके कीजिए। उसके बाद यहाँ पे आपको सिस्टम का ऑडियो रिकॉर्ड करना है, माइक्रोफोन रिकॉर्ड करना है, अपना वेब कैमरा रिकॉर्ड करना है, वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। और recording स्टार्ट होती ही जो गेम आप खेल रहे हो वो प्रॉपरली यहाँ पे रिकॉर्ड होगी। तो ये गेम लवर के लिए गेम मोड बेसिकली काफ़ी इंटरेस्टिंग ऑप्शन है, गेम रिकॉर्डर काफ़ी इंटरेस्टिंग ऑप्शन है दोस्तों। अब हम वीडियो प्रेजेंटेशन के बारे में जानते हैं। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग ऑप्शन है, यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा।
जैसे मैंने यहाँ पे वीडियो Presentation पे क्लिक किया, आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ रहा है। यहाँ पे ऊपर ऑप्शन है कैमरा और उसी के बाजू में ऑप्शन है अवतार, और यहाँ पे वैसे मेरा अवतार दिखाई दे रहा है, मतलब कैमरा दिखाई दे रहा है फिलहाल। और ये जो है इसमें एआई रिकग्निशन ने बैकग्राउंड रिमूव किया है, मैं इसे हटा देता हूँ और नॉर्मल यहाँ पे इस तरह से रख देता हूँ। ओके, इसका लेआउट इस तरह से आ रहा है। मैं लेआउट चेंज करना चाहता हूँ। यहाँ पे आ रहा है ये स्लाइड और यहाँ पे दिख रहा हूँ मैं। मैं चाहता हूँ कि भाई आ, ये इस तरह से रहे न्यूज़ रूम लेआउट, और मैं इसकी साइज़ थोड़ा सा कम करूँ, स्लाइड फुल लेआउट में आ जाएगा और मैं इस तरह से ऐसा लेआउट रखना चाहता हूँ। अब यहाँ पे जो स्लाइड आ रही है ना, बेसिकली देखिए यहाँ पे अभी मेरा कैमरा आ रहा है, यहाँ पे स्लाइड आ रही है। ये जो स्लाइड है यहाँ पे मुझे बदलनी है, मुझे कोई पावर पॉइंट का स्लाइड वगैरह ऐड करना है। तो यहाँ पे जो स्लाइड ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ से और भी स्लाइड आप ऐड कर सकते हैं, लेकिन आपको पीपीटी Presentation ऐड करना है तो नीचे प्लस बटन है, ऐड पावर पॉइंट स्लाइड, यहाँ से आप कर सकते हैं ऐड पावर पॉइंट। और आपके पास जो भी पावर पॉइंट Presentation पड़ा है, जैसे मैंने ये पावर बीआई की फाइल ओपन की तो यहाँ पे छः अलग अलग स्लाइड्स है, मैं सबको सेलेक्ट करता हूँ, मैं इंपोर्ट करता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं सारी स्लाइड लोड हो गई। अब ये वाली स्लाइड की ज़रूरत नहीं तो राइट क्लिक करके डिलीट कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरी पीपीटी लोड हो चुकी है। यहाँ पे अलग अलग स्लाइड्स में सेलेक्ट कर सकता हूँ, ये स्लाइड यहाँ पे चेंज होगी, राइट। तो आप जब भी कुछ पढ़ा रहे हो किसी को तो आप अपने यहाँ पे प्रेजेंटेशंस ऐड कर सकते हो और अपना कैमरा भी यहाँ पे रख सकते हैं। साथ में इस कैमरा में आप ए आई ऐड करना चाहते हो तो यहाँ पे रिमूव बैकग्राउंड, राइट, इस तरह से रिमूव बैकग्राउंड करके आप अपना वीडियो जहाँ पे भी रखना चाहते हैं ऐसा आप रख सकते हैं। बहुत इंटरेस्टिंग है। ओके, चलो ये आपको मैंने बता दिया कि भाई इस तरह से आप इस लेआउट को सेट करके अपनी स्लाइड ऐड कैसे कर सकते हैं, हमने देखा। साथ में अगर इसकी जगह मैं अवतार ऐड करना चाहता हूँ, मेरा कैमरा नहीं अवतार ऐड करना चाहता हूँ, तो मैं अवतार पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी अवतार ऐड हो जाएगा, राइट। यहाँ पे ये अवतार दिखाई दे रहा है, मैं हाथ ऊपर करूँगा तो वो अवतार भी हाथ ऊपर करेगा, मैं मुट्ठी बंद करूँगा ये बंद, ओपन, राइट। तो यहाँ पे मैं मेरे कैमरे के रिप्लेसमेंट में ऐड कर रहा हूँ अवतार, मैं इसे डन करता हूँ। जैसे मैंने डन किया, अब आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं नहीं हूँ, यहाँ पे अवतार है। ओके, मैं हाथ ऊपर करूँगा तो ये हाथ ऊपर, मुट्ठी बंद, ओपन, राइट। इस तरह से यहाँ पे मैं अवतार चेंज भी कर सकता हूँ उसकी जगह। अभी ये फीमेल है, मैं मेल हूँ, तो बेसिकली मुझे दूसरा अवतार चाहिए तो मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया। तो आप कैमरा चाहिए तो कैमरा ले लो, अवतार चाहिए तो अवतार ले लो, ओके। लेकिन कैमरा ठीक है, अभी कैमरा रखो, इस तरह से आप रख सकते हैं कैमरा को। और कैमरा में आपको राउंड फ्रेम चाहिए, राउंड फ्रेम, राउंड फ्रेम में आप ये देखिए, रिमूव बैकग्राउंड करता हूँ मैं तो इस तरह से राउंड फ्रेम आएगा। यहाँ पे स्क्वायर भी है, यहाँ पे रेक्टेंगल भी है, यहाँ पे आप ब्लर बैकग्राउंड भी रख सकते हैं। बैकग्राउंड देखिए अभी ब्लर हो गया है, राइट, ये भी इंटरेस्टिंग है। आप मिरर कर सकते हैं ऐसा, आप हॉरिजॉन्टल मिरर, वर्टिकल मिरर इस तरह से यहाँ पे फ्लिप कर सकते हैं आप चाहिए तो। और अगर आपने ग्रीन स्क्रीन यूज़ किया है तो यहाँ पे ग्रीन स्क्रीन वाला ऑप्शन आप इस्तेमाल कर सकते हैं बैकग्राउंड रिमूव करने के लिए, नहीं तो आप एआई रिकग्निशन वाला ही ऑप्शन रखिए यहाँ पे। चलो ठीक है, ये आपको समझ में आया होगा किस तरह से करना है, राइट, बढ़िया है। अब यहाँ पे सपोज मैंने क्या किया, यहाँ पे इस लेआउट में जाकर मेरा खाली कैमरा रखा फुल स्क्रीन पे और यहाँ पे मैंने रेक्टेंगल रखा। अब कैमरा है, रेक्टेंगल है, सब कुछ ठीक है। यहाँ पे मैं रिमूव बैकग्राउंड कर रहा हूँ, बैकग्राउंड रिमूव हो रहा है और पीछे आपको एक कलर दिखाई दे रहा है। तो ये बैकग्राउंड जो अभी रिमूव हो गया, मेरा जो ओरिजिनल बैकग्राउंड था, अब इसकी जगह मैं वर्चुअल बैकग्राउंड ऐड करना चाहता हूँ कोई भी दूसरा, तो यहाँ पे बैकग्राउंड ऑप्शन राइट साइड में आपको मिलेगा। और यहाँ पे आपको अलग अलग बैकग्राउंड दिखाई दे रहे हैं, इसमें से कोई भी एक बैकग्राउंड आप सेलेक्ट कीजिए, वो यहाँ पे आ जाएगा, राइट। ये देखिए, तो इस तरह से आप बैकग्राउंड भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, या फिर आपकी जो एग्जिस्टिंग स्लाइड आपने ऐड की है यही अगर मैं रखना चाहता हूँ तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, लेआउट में जाऊँगा, बस content full screen, right, content full screen रखूँगा। यहाँ पे ऑप्शंस जो दिखाई दे रहे हैं नीचे कंटेंट फुल स्क्रीन कर दिया मैंने। अब मैं चाहता हूँ इसमें ट्रांजिशन अप्लाई करूँ, तो मैं ट्रांजिशन में जाऊँगा, ये देखिए यहाँ पे आप जैसे पावर पॉइंट में अलग अलग ट्रांजिशंस डालते हैं ना, तो ये ट्रांजिशंस भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे आप ऑब्जेक्ट्स भी ऐड कर सकते हैं, ढेर सारे ऑब्जेक्ट्स भी है, जैसे आप एरो ऐड करना चाहते हैं वगैरह, तो आप यहाँ पे वो ऑब्जेक्ट डायरेक्टली ऐड कर सकते हैं। इस तरह से एनिमेटेड ऑब्जेक्ट आप यहाँ पे स्लाइड पे भी ऐड कर सकते हैं। और ये सारी चीज़ें ऐड होने के बाद, सारी सेटिंग्स होने के बाद आप जा सकते हैं डेमो एंड रिकॉर्ड बटन पे, तो यहाँ से आप इसको रिकॉर्ड कर सकते हैं या लाइव स्ट्रीमिंग भी आप कर सकते हैं। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग तरीका है पढ़ाने का दोस्तों। DemoCreator ऐप काफ़ी अच्छे से आपको ये सारी चीज़ें अवेलेबल करके देता है। इसके अलावा यहाँ पे आप नीचे देख सकते हैं पेन ऑप्शन है, जैसे आप पेन लेके सपोज मैंने ये कलर ले लिया और आप यहाँ पे कुछ चीज़ें हाईलाइट करना चाहते हैं इस तरह से, तो आप ऐसा कर सकते हैं, मार्क वगैरह। आप टेक्स्ट टूल लेके यहाँ पे कुछ टाइप भी कर सकते हैं। आप यहाँ पे वाइट बोर्ड लेके कुछ पढ़ा सकते हैं इस तरह से, राइट, इंटरेस्टिंग है। वाइट बोर्ड और इरेजर लेके यहाँ पे इरेज कर दो, वाइट बोर्ड यहाँ पे बंद कर दो। इस तरह से सारे ऑप्शंस यहाँ पे अवेलेबल है, जिसकी मदद से यहाँ पे आप मीटिंग कंडक्ट कर सकते हैं, यहाँ पे आप स्टूडेंट को पढ़ा सकते हैं और ढेर सारी चीज़ें कर सकते हैं। तो मैंने आपको ओवरऑल सारी चीज़ें यहाँ पे बता दी इस एप्लीकेशन के बारे में। यहाँ पे मैं क्लोज कर देता हूँ और एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। वो ऑप्शन है भाई बेसिकली स्केड्यूल recording. अब गेम recording मतलब जैसे आपने all in one screen recording किया, वैसे आप गेम recording भी कर सकते हैं। सेम ऑप्शन आपको Screen Recording का यहाँ पे मिल जाता है, लेकिन स्केड्यूल recording एक इंटरेस्टिंग ऑप्शन मुझे लगता है। बेसिकली मुझे एक पर्टिकुलर टाइम में अगर रिकॉर्ड करना है, जैसे सात से आठ में मेरा एक पर्टिकुलर लेक्चर होने वाला है, तो सात से आठ में मैं दूसरे मीटिंग में बिजी रहूँगा, तो मैं यहाँ पे स्टार्ट टाइम और एंड टाइमिंग रख दूँगा और यहाँ पे सेव सेटिंग करके ये पर्टिकुलर टाइम में स्टार्ट हो जाएगा और रिकॉर्ड यहाँ पे हो जाएगा, जो भी आपको recording करना है। Supports recording within twenty four hours, याद रखिए 24 आवर्स के अंदर का ही टाइम ड्यूरेशन आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग ऑप्शन है। तो मैंने ओवरऑल इसके सारे फीचर्स बताए हैं। अगर आप इंटरेस्ट हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, डाउनलोड करो, अभी के अभी प्रैक्टिस करो दोस्तों इसके ऊपर। So thank you very much for watching this. तो कैसा लगा दोस्तों ये Wondershare DemoCreator का सॉफ्टवेयर? डेफिनेटली आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक शेयर और कमेंट कीजिए, साथ ही में सब्सक्राइब कीजिए अगर आप हमारे चैनल पे नए मेहमान हो तो। और डिस्क्रिप्शन में मैंने मेरी वेबसाइट की लिंक दी जहाँ पे घर बैठे बैठे आईएसओ सर्टिफिकेट के साथ कोर्सेज आप सीख सकते हैं। अगर आपको मेरी टीचिंग स्टाइल अच्छी लगती है तो ज़रूर चेकआउट कीजिए। मैं मिलूंगा कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, सीखते रहना, सिखाते रहना लोगों को। Bye bye.